NASA क्या है? Full form of NASA in Hindi. हम सब अपने बचपन के दिनों में काफी जिज्ञासु हुआ करते हैं। कई तरह के विज्ञान, अंतरिक्ष से संबंधित सवाल जैसे कि ये तारा क्या होता है और ये चमकता क्यों है, धरती गोल क्यों होती है, धरती जैसे और दूसरे ग्रह पर जीवन है या नहीं, ये चंद्रमा रात में रोशनी क्यों देता है, चाँद धरती से कितनी दूर है इत्यादि कई तरह के सवाल हम सब बचपन में अपने माता-पिता, शिक्षक से पूछा करते थे। इन्हीं सब सवालों का जवाब ढूँढने के लिए एक विश्व की एक सबसे बड़ी अंतरिक्ष एजेंसी है जिसका नाम नासा है। जो काम अमेरिका में नासा करती है, ठीक वही काम भारत में का है। अगर आप भी नासा के बारे में नहीं जानते हैं, जो इस लेख के अंत तक बने रहिए। आज आप इस आर्टिकल के माध्यम से जान पाएंगे कि नासा क्या है। Full form of NASA in Hindi. NASA की स्थापना कब हुई थी, साथ में नासा के महत्वपूर्ण मिशन के बारे में जानेंगे। एजेंसी का नाम NASA, National Aeronautics and Space Administration. स्थापना 29 जुलाई 1958। पूर्ववर्ती एजेंसी का नाम National Advisory Committee for Aeronautics. प्रकार अंतरिक्ष एजेंसी। मुख्यालय वाशिंगटन डी.सी, USA। Motto For the Benefit of All. अधिकार क्षेत्र अमेरिकी सरकार। Owner यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ़ अमेरिका। NASA के संस्थापक Dwight D Eisenhower. Administrator of NASA Bill Nelson. कर्मचारी की संख्या 18,800। वार्षिक बजट बाईस दशमलव छह दो नौ बिलियन डॉलर 2020। नासा क्या है? What is NASA? NASA United States of America की सरकार का एक स्वतंत्र स्पेस एजेंसी है। यह अमेरिका के लिए नागरिक स्पेस प्रोग्राम, एरोनॉटिक्स और स्पेस रिसर्च जैसे कामों के लिए उत्तरदायी है। नासा का साइंस अर्थ ऑब्जर्विंग सिस्टम की मदद से पृथ्वी और सभी सोलर सिस्टम को बेहतर तरीके से समझने के लिए केंद्रित है। नासा पृथ्वी के वातावरण, सूर्य, चंद्रमा और अपना सोलर सिस्टम या इनसे भी परे अंतरिक्ष रहस्यों को जानने, समझने के लिए वैज्ञानिक शोध और कई तरह के टेस्टिंग कर रहा है, ताकि हमारे धरती, सोलर सिस्टम को करीब से जाना जा सके और हमारे जीवन को और बेहतर बनाया जा सके। नासा पूरी दुनिया की सबसे अग्रणी स्पेस एजेंसी है।
नासा ने पूर्व में बहुत ही महत्वपूर्ण अंतरिक्ष मिशनों को अंजाम दिया है, जो कि मानव के इतिहास में बहुत ही उपयोगी साबित हुई है। नासा ने खगोल भौतिकी विषयों जैसे कि बिग बैंग थ्योरी को समझने के लिए कई तरह के ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट को अंतरिक्ष में छोड़ रखा है, जो कि इन्हें समय समय पर महत्वपूर्ण जानकारियों भेजती रहती है। जानकारी के लिए आपको बता दूँ, नासा का प्रत्येक साल का बजट बिलियन डॉलर में रहता है और नासा का इस साल यानी साल 2022 का वार्षिक बजट चौबीस दशमलव शून्य चार एक बिलियन डॉलर है। Full form of NASA in Hindi. NASA का full form National Aeronautics and Space Administration होता है और नासा का फुल फॉर्म हिंदी में राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन होता है। नासा की स्थापना कब हुई थी? NASA founded in which year? NASA की स्थापना आज से इकसठ साल पहले 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी को तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति ड्वाइट डी आइजनहॉवर के द्वारा की गई थी। इसकी जरूरत महसूस गई जब रूस पूर्व सोवियत संघ के स्पेस एजेंसी ने दुनिया का पहला आर्टिफिशियल सैटेलाइट जिसका नाम स्पुतनिक एक को 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को लॉन्च किया। इस घटना के बाद अमेरिकियों में हड़कंप मच गया और अमेरिकियों ने खुद को टेक्नोलॉजी और स्पेस में खुद को रूस से पीछे पाया। इसके बाद अगले साल ही 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति ड्वाइट डी आइजनहॉवर ने नासा की नींव रखी। नासा के पूर्ववर्ती एजेंसी का नाम National Advisory Committee for Aeronautics था। नासा का हेडक्वार्टर कहाँ है? नासा हेडक्वार्टर्स। नासा का मुख्यालय यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डी डॉट सी में मौजूद है। इसके अलावा नासा का पूरे अमेरिका में 20 क्षेत्रीय रिसर्च सेंटर भी संचालित है। वर्तमान समय में नासा में करीब 18,000 से भी अधिक वैज्ञानिक कर्मचारी काम करते हैं। नासा में कई एनआरसी भी है जो वैज्ञानिक के तौर पर काम करते हैं। नासा की 10 खास उपलब्धियां, टॉप 10 अचीवमेंट्स ऑफ नासा। नीचे हम आपको नासा के खास 10 उपलब्धियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि मानव इतिहास के लिए मील का पत्थर साबित हुई है।
अपोलो 11 अमेरिका ने खुद को रूसियों से स्पेस प्रोग्राम में पिछड़ता हुआ देख साल 1961 ईस्वी में तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी ने अपोलो मिशन के तहत एक मानव को चंद्रमा पर भेजने का योजना बनाया। और इस तरह नासा ने दुनिया का पहला अंतरिक्ष यान अपोलो 11 को मून पर जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में सफलतापूर्वक लैंड करवाया और ये एक मानव इतिहास की सबसे बड़ी उपलब्धि में से एक है। और नील आर्मस्ट्रांग दुनिया के पहले व्यक्ति बने मून पर चलने वाले। दो, कैसिनी। कैसिनी मिशन को नासा और साथ में यूरोपियन स्पेस एजेंसी, ऐसा और इटालियन स्पेस एजेंसी, असी के द्वारा साल उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में शनि ग्रह को अध्ययन करने के लिए लॉन्च किया गया था। इस कैसिनी मिशन के मदद से शनि ग्रह और इसके उपग्रह के कई फोटो और कई तरह के महत्वपूर्ण जानकारी जानने को मिली और साल 2017 में कैसिनी ने काम करना बंद कर दिया। तीन जूनो। जो काम कैसिनी मिशन ने शनि ग्रह के लिए किया, वही काम जूनो मिशन ने हमारे सोलर सिस्टम के सबसे बड़े ग्रह जुपिटर के लिए किया। ये मिशन साल 2016 में लॉन्च किया गया था। और इस मिशन के द्वारा कई तरह के अहम फोटो और जानकारियां हाथ लगी जुपिटर ग्रह को जानने और समझने में मदद करेगी। चार न्यू होरिजोन्स। प्लूटो ग्रह हमेशा से मानव के लिए एक रहस्य ग्रह रहा है। नासा ने साल 2006 में न्यू होरिजोन्स नामक मिशन को लॉन्च किया था। प्लूटो ग्रह और इसके उपग्रह को जानने और समझने के लिए न्यू होरिजोन्स को अंतरिक्ष में 9 साल बिताने के बाद साल 2015 में ये पहला स्पेसक्राफ्ट बना जिसने ड्वार्फ प्लैनेट को एक्सप्लोर किया। इसके अलावा कई सारे महत्वपूर्ण जानकारियां हासिल हुई जो प्लूटो को और अधिक जानने में मदद करेगी। पाँच द हब्बल स्पेस टेलीस्कोप। साल 1990 में नासा ने यूरोपियन स्पेस एजेंसी ऐसा और स्पेस टेलीस्कोप साइंस इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर एक स्पेस टेलीस्कोप को लो अर्थ ऑर्बिट में लॉन्च किया। ये अब तक के मानव इतिहास का सबसे बड़ा और बहुत महत्वपूर्ण मिशन रहा है और अभी भी ऑपरेशनल है। इसने कई ऐसे फोटो लिए हैं जो ब्रह्मांड के रहस्यों को उजागर करते हैं। वेस्टरलैंड दो के इमेजेस को साल 2015 में रिलीज किया गया था।
जो कि द हब्बल स्पेस टेलीस्कोप के द्वारा ली गई थी। छह वॉयेजर। साल 1977 में नासा ने दो वॉयेजर मिशन को लॉन्च किया था और ये आज भी ऑपरेशनल है। ये एक ऐसा मिशन था जो सोलर सिस्टम के परे ब्रह्मांड के रहस्यों को जानने के लिए लॉन्च किया था और ये आज तक कई महत्वपूर्ण डाटा को कलेक्ट कर धरती तक पहुंचा रही है। वॉयेजर एक सोलर सिस्टम को छोड़ इंटरस्टेलर स्पेस में प्रवेश कर चुका है। सात द कपलर मिशन। कपलर एक स्पेसक्राफ्ट है जिसे नासा ने साल 2009 में लॉन्च किया था। इस मिशन का मुख्य काम था सोलर सिस्टम के अलावा धरती के साइज का प्लानेट की खोज करना जहां पर जीवन संभव हो और अभी तक ये कुल चार हज़ार छह सौ छियानवे कैंडिडेट प्लैनेट्स और 2330 कंफर्म कपलर प्लैनेट्स की खोज कर चुका है। आठ the Mars rovers. Mars rover एक प्रकार का व्हीकल होता है जिसे मार्स यानी कि मंगल ग्रह के सरफेस पर चलने के लिए डिजाइन किया जाता है। इसे इस तरह डिजाइन किया जाता है कि ये किसी भी मौसम में काम कर सके। साथ में इसमें कई तरह के फीचर होते हैं जो इसे और अधिक बेनिफिशियल बनाते हैं। नासा के द्वारा भी एक मार्स रोवर्स लॉन्च किया गया जो कि अभी तक ऑपरेशनल है और कई महत्वपूर्ण की जानकारी धरती पर भेज रही है। इस कारण हम लोग मार्स के बारे में बहुत से जानकारी जान पाए और ये भविष्य में होने वाले मानव रहित मार्स मिशन के लिए नासा ने मार्स यानी कि मंगल ग्रह के बारे में जानने के लिए उपयोगी साबित होगी। नौ दी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। ये मानव इतिहास के अब तक के सबसे महंगे स्पेस मिशन में इसका नाम आता है। इसे पांच देशों के स्पेस एजेंसी नासा, रॉसकोस्मोस, जक्शा, ऐसा और सीएसए के द्वारा साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में लॉन्च किया गया था और ये space station low earth orbit में है। अंतरिक्ष यात्री इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में जाकर वैज्ञानिक शोध को अंजाम देते हैं। इसकी मदद से माइक्रोग्रेविटी और स्पेस एनवायरनमेंट, एस्ट्रोनॉमी इत्यादि को जानने, समझने में मदद मिलती है। दस द स्पेस शटल प्रोग्राम। साल उन्नीस सौ बहत्तर में नासा ने स्पेस शटल प्रोग्राम को लॉन्च किया जो कि साल 2011 तक ऑपरेशनल रहा था। पूरे 30 सालों के सफर में इस स्पेस शटल ने 300 अंतरिक्ष यात्री को लो अर्थ ऑर्बिट में पहुंचाया। इसके अलावा नासा ने अपने कई महत्वपूर्ण अंतरिक्ष मिशन के तहत कई कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में पहुंचा रखे हैं, जो कक्षा जो कि पृथ्वी का वातावरण, हमारे सोलर सिस्टम, सूर्य इत्यादि का डाटा धरती तक पहुंचाते हैं।